Hello everyone, welcome back to another video. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे SRM यूनिवर्सिटी के मॉक टेस्ट के बारे में। एग्जामिनेशन से पहले मॉक टेस्ट देना इंपॉर्टेंट है। कौन कौन से बच्चे मॉक टेस्ट दे सकते हैं, मॉक टेस्ट के बारे में आप लोगों ने बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे हैं, कब देंगे, किस तरह से देंगे, तो उसके बारे में आपको बताने वाला हूँ। ऑनलाइन एडमिशन पोर्टल, ये वो लिंक है जिसके थ्रू आप मॉक टेस्ट दे सकते हो। मॉक टेस्ट के लिए कोई मैसेज आपके मोबाइल पे नहीं दिया जाएगा क्योंकि शेड्यूल में ऑलरेडी रिलीज किया गया है, तो उसके बारे में बात करेंगे। जैसा कि मैं आपको बता दूं, आ, आप मेरे टेलीग्राम चैनल पर भी जाके ज्वाइन कर सकते हो, at the rate Pallav Ansu films, नीचे देख सकते हो। तो ये टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पे वीडियोस के अपडेट सबसे पहले आपको मिल जाएगी। एग्जामिनेशन से पहले मॉक टेस्ट देना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये इनका ऑफिशियल वेबसाइट है और इस, इस पे simply S R M J triple E phase two instruction, वहाँ पे क्लिक करते ही एक नया वेब पेज ओपन होगा जिसमें इस तरीके की पीडीएफ आएगी जिसमें सारा शेड्यूल रिलीज किया गया है फेज टू एग्जामिनेशन के लिए। उनतीस तीस जून को आपका एग्जामिनेशन है और फर्स्ट जुलाई को एग्जामिनेशन है। तो एग्जामिनेशन से पहले बच्चों को मॉक टेस्ट देना जरूरी है, ये इन्फॉर्मेशन इन गाइडलाइंस में बताया गया है। और आपने ऑलरेडी स्लॉट बुकिंग कर लिया होगा क्योंकि तेईस जून से पच्चीस जून के बीच में आपको स्लॉट बुकिंग करना था और स्लॉट बुकिंग के बाद आपको मॉक टेस्ट देना है। तो मॉक टेस्ट किस तरह से देना है उसके बारे में बात करते हैं। तो ये देखो, ये इनका लॉगिन पोर्टल है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और लॉगिन पोर्टल में आपको सिंपली क्या करना है, लॉगिन करना है अपने एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ की मदद से। जैसे ही आप लॉगिन कर लोगे आप मॉक टेस्ट के लिए एलिजिबल होगे। अब सबसे बड़ी बात आती है कि मॉक टेस्ट हुआ कब, तो मॉक टेस्ट का जो फैसिलिटी है उसके बारे में मैं आपको क्लियर कर दूं। देखो, मॉक टेस्ट आपका छब्बीस जून और सत्ताईस जून को होगा। तो जितने भी कैंडिडेट्स हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि मॉक टेस्ट जरूर से दें। मॉक टेस्ट क्यों देना इंपॉर्टेंट है, इससे आप क्या होगे, फैमिलियर हो जाओगे। जो ऑनलाइन एग्जामिनेशन आप अपने घर से दोगे वहां पे आप कंफर्टेबल फील करोगे, कैमरा के सामने बैठोगे तो मॉक टेस्ट सेम आपका एग्जामिनेशन जैसा होगा, लेकिन ये एग्जामिनेशन नहीं होगा। इसके बारे में आपको थोड़ा और डिटेल में बता दूं, SRM के ऑफिशियल्स ने कहा है कि मॉक टेस्ट देना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। प्रोसीजर क्या है मॉक टेस्ट देने का, तो सिंपल सा प्रोसीजर है जो कि मैंने आपको बताया। जो लॉगिन करने वाला है देख सकते हो, यहाँ पे सिंपली आपको लॉगिन करना है डेट ऑफ बर्थ और एप्लीकेशन नंबर की मदद से। उसके बाद आप मॉक टेस्ट के लिए एलिजिबल हो जाओगे। इसके कोई प्रॉपर टाइमिंग्स जो पीडीएफ है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ इसमें नहीं दिया गया है। रिमोट टेस्ट के लिए कैंडिडेट्स को सेफ एग्जाम ब्राउजर भी सेटअप करना है अपने कंप्यूटर में, तो वो आप मैनुअली सेटअप कर सकते हो। इंस्ट्रक्शन वाला जो पीडीएफ है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वो आप सिंपली चेक कर पाओगे। मॉक टेस्ट अवेलेबल है तो मॉक टेस्ट आप इजीली दे सकते हो। मॉक टेस्ट देना इंपॉर्टेंट क्यों है, क्यों है इसलिए कि जब आप एग्जामिनेशन दोगे उनतीस तीस जून को या फिर फर्स्ट जुलाई को, तो उसमें आपको क्या होगा कि लास्ट मिनट पे कोई भी डिस्टर्बेंस ना हो, कोई भी क्लैरिफिकेशन नहीं चाहिए हो, कोई भी आप किसी भी तरह का सेटअप आपको करने की जरूरत ना पड़े, इसलिए मॉक टेस्ट को पहले ही शेड्यूल किया गया है एग्जामिनेशन से पहले। तो आप मॉक टेस्ट जरूर से दो। ईजी सा प्रोसेस है, मैंने आपको बता दिया है। फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट कर लेना। सिंपली इसका जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। मॉक टेस्ट का कोई टाइमिंग नहीं है, इस बात का भी ध्यान रखना। तो आप 26 और 27 जून को मॉक टेस्ट दे सकते हो। तो 26 ऑलरेडी बीत गया है। इसके अलावा एग्जाम गाइडलाइंस भी है, किन किन चीज़ों की रिक्वायरमेंट है, तो उसका भी मैंने प्रॉपर वीडियो बनाया है जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, उस वीडियो को भी आप देख सकते हो। इस वीडियो को देखने के बाद उस वीडियो को जरूर से देख लेना। और ये देखो, ये admission portal, online admission portal का लिंक है, तो यहीं से आपको लॉगिन करके मॉक टेस्ट देना है। तो ये कुछ सिंपल से स्टेप्स हैं। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो जरूर से लाइक और शेयर कर देना, और चैनल पे अगर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को प्रेस कर देना। और मैं ऐड करना चाहूंगा, रैंकर्स आप सभी के लिए लेके आया है टेस्ट सीरीज। तो आप किसी भी एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हो, either banking examination, railway examination, SSC exam, defence, JEE mains, teaching exam, Delhi police या आईबी एग्जाम, किसी भी एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप इनका टेस्ट सीरीज परचेस कर सकते हो। देखो, जेईई मेंस 2022 के लिए आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे बाय नाउ पे क्लिक करना है। जैसे ही बाय नाउ पे क्लिक करोगे IIT JEE main test series open होगा। यहाँ पे आप देख सकते हो JEE main and advance 2021 test series है और वैलिड रहेगा आपका 2022 तक, अंटिल फरवरी तक के लिए वैलिड होगा। लेकिन देखो, इसका डेट भी बढ़ सकता है, तो कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आपको यहाँ पे टेस्ट के लिए दो हज़ार रुपये बोला जाएगा पे करने के लिए, लेकिन आपको इतना पे मत करना है, नहीं करना है पे। सिंपली कोड यूज़ करो PAF और अप्लाई कर दो। जैसे ही आप अप्लाई कर दोगे आपको फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ में ये टेस्ट सीरीज परचेज होगा, मतलब पाँच सौ रुपये का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। इसके अलावा आप गवर्नमेंट एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हो, डिफेंस या फिर एसएससी एग्जाम, तो सिंपली जैसे कि junior engineer, SSC, CGL, CHSL, तो सिंपली बाय नाउ पे क्लिक कर लेना। जैसे ही आप बाय नाउ पे क्लिक करोगे यहाँ पे दिखाएगा आपको नया वेब पेज। यहाँ पे देख सकते हो टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ में टेस्ट सीरीज परचेज करने के लिए कहा जाएगा, लेकिन इतना पे मत करना, सिंपली कोड यूज़ करो PF10 और अप्लाई कर दो। जैसे ही आप अप्लाई करोगे आपको फोर्टी नाइन रुपीज़ का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। और ये जो दोनों टेस्ट सीरीज मैंने बताया, मतलब बहुत सारे टेस्ट सीरीज है, तो आप किसी भी एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हो टेस्ट सीरीज जरूर से परचेस करो। इनका मोबाइल ऐप भी है रैंकर्स के नाम से, जिसका लिंक और कोड का डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में है, तो सिंपली मोबाइल ऐप भी डाउनलोड कर सकते हो। अब यहाँ पे registration कैसे करना है, तो यहाँ पे registration के लिंक पे क्लिक करना। जैसे ही आप क्लिक करोगे यहाँ पे क्रिएट अकाउंट, आपको अकाउंट खोलने के लिए कहा जाएगा। Name, mobile number, email ID और पासवर्ड डाल देना, क्रिएट अकाउंट पे क्लिक कर देना, आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। देन उसके बाद आप लॉगिन कर सकते हो email id और पासवर्ड की मदद से। तो ये सिंपल सा स्टेप्स है। इसके अलावा इनका कॉन्टैक्ट नंबर भी है और साथ में सपोर्ट भी है, ईमेल सपोर्ट भी है, तो आप यहाँ पे भी चेक कर सकते हो। एक बार जरूर से चेक कर लेना है आपको, उम्मीद है आपको यहाँ पे सारा इन्फॉर्मेशन मिलेगा। So that's it, thank you for watching, thank you.